देश के लिए 8 दिसंबर 2021 का दिन बेहत दुखत रहा क्योंकि जाते जाते ये साल भारत के पहले और सबसे इमानदार सीडियस जनरल विपिन रावत को भी अपने साथ ले गया भारत में सीडियस विपिन रावत के हेलिकॉप्टर के क्रैश होने की खबर ने पूरे देश में शोक की लहर फैला दी थी लेकिन बड़ा सवाल ये है कि क्या हेलिकॉप्टर क्रैश होना हादसा था या सोची समझी साजिश क्योंकि पांच ऐसे सवाल हैं जिस से इस सवाल को बल मिलता है क्या हैं वे पांच सवाल जो इस पूरी वारदात पर रहस्य से परदा उछाते हैं इस रिपोर्ट में देखिए तामिल नाड़ो के कुन्नूर में बुदवार को हेलिकॉप्टर धुर्गट्टा में चीफ आफ डिफेंस स्टाफ विपिन रावत उनकी पतनी और ग्यारा अन्य रक्षा कर्मियों की मौथ हो गई CDS विलिंग्टन के डिफेंस स्टाफ कॉलेज में लेक्चर देने जा रहे थी तभी ये हाथसा हो गया हलिकॉप्टर लेंडिंग से कुछ मिनिट पहले दुरगटना ग्रस्थ हो गया इन सब के बेच लोगों के मन में हाथसे को लेकर कई तरह के सवाल और आशंकाए हैं जानते हैं ऐसे ही कुछ सवाल और उनके जवाबों के बारे में सबसे पहला सवाल हेलिकॉप्टर से कोई डिस्ट्रिस कॉल क्यों नहीं आई सूत्रों ने बताया कि प्रमूख रक्षा अध्यक्ष सुभा पालम एरबेस से भारतिय वायुसेना के एंब्रेर विमान से रवाना हुए थे और सुभा करीब साड़े ग्यारा बजे सुलूर एरबेस पर पहुँचे सुलूर से उन्हें MI-17 V5 हेलिकॉप्टर के करीब पोने बारा बजे वेलिंग्टन के लिए उडान भरी उन्होंने बताया कि हेलिकॉप्टर दुपह दुरगटना ग्रस्त हो गया सुत्रों का कहना है कि हादसे से पहले हेलिकॉप्टर से कोई डिस्ट्रेस कॉल तक नहीं आई है ऐसे में लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि हादसे से पहले चालक दल के सदस्य डिस्ट्रेस कॉल भी नहीं कर पाए लेंडिंग से पहले पाइलिट का मैसेज था कि वे 4000 फीट की उचाई पर है और लेंडिंग बेस से 5 मिनिट दूर है दूसरा बड़ा सवाल MI-17 सबसे सुरक्षित हेलिकॉप्टर है तो हाथसे का कारण तकनीकी गड़बडी या कुछ होगा MI-17 V5 हेलिकॉप्टर को बहुत सुरक्षित माना जाता है इसलिए इसे PM समेत अन्य VVIP यूज करते हैं इसमें डबल इंजिन होता है ऐसे में ये सवाल उटना लाजमी है कि अगर ये हेलिकॉप्टर इतना सुरक्षित है तो आखिर ये हाथसा कैसे हो गया क्या इस हाथसे की वज़ा तकनीकी गरबडी है या कुछ और वहीं जानकारों का मानना है कि कुन्नूर में हुए इस हाथसे की वज़ा कोहरा और सही द्रिश्यता नहीं होना हो सकता है जानकारों का ये भी कहना है कि इसमें तकनीकी गरबडी की आशन का बहुत कम है हानके दुरगटना के जांच के असली कारणों का पता भारतिय वायुसेना की तरफ से की जा रही कोर्ट ओफ एडवाईजरी के बाद ही आएगा हेलिकॉप्टर के अवशेशों की आगे की फोरेंसिंग जांच से ये भी पता चल सकता है कि क्या दुरगटना के बाहरी कारण थे इसके अलावा ग्रूप कैप्टन वरुम सिंग वेलिंग्टन तामिलनाडो मेटिफेंस सर्विसे स्टाफ कॉलेज में डाइरेक्टिंग स्टाफ भी उडान के बारे में सीधे जानकारी दे सकते हैं तीसरा सवाल आखिर ब्लैक बॉक्स में क्या है क्या उसमें कुछ रास्चिपे हुए हैं दुरगटना ग्रस्त हुए MI-17 B-5 हेलिकॉप्टर के ब्लैक बॉक्स और फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर मिल गया है इससे पहले जांच टीम ने तलाशी का दाइरा बढ़ा दिया थ भले ही इसे ब्लैक बॉक्स कहा जाता है लेकिन उडान डेटा रिकॉर्डर को चमकीले नारंगी रंग में रंगा जाता है और ये उडान डेटा और कॉक्पिट की एक्टिविटी को रिकॉर्ड करता है चौथा बड़ा सवाल वी वी आईपी हेलिकॉप्टर स्वदेशी है या विदेशी MI-17 V5 वी वी आईपी हेलिकॉप्टर रूस में निर्मित है इसे दुनिया का सबसे एडवांस हेलिकॉप्टर माना जाता है इसकी अधिक्तम स्पीड 500 किलोमीटर प्रती घंटा है ये एक बार फ्यूल के साथ 580 किलोमीटर का सफर तै कर सकता है 17 फर्वरी 2012 को इसे एरफोर्स में शामिल किया गया था आखरी बड़ा सवाल अचानक कोहरे में क्यों खो गया हेलिकॉप्टर सोशल मीडिया पर इस MI-17 V5 हेलिकॉप्टर से जुड़ा एक वीडियो वाइरल हो रहा है इस वीडियो को किसी टूरिस्ट ने शूट किया था वीडियो में हेलिकॉप्टर आस्मान में बिलकुल सही तरीके से उड़ता हुआ नजर आ रहा है चंद सेकेंड बाद ही हेलिकॉप्टर धुन के गुबार में गायब हो जाता है हाला कि कैपिटल टीवी इस वीडियो के पुष्टी नहीं करता है है मेरी जमी अफसो से नहीं जो तेरे लिए सो दर्द से अगर आपने भारतिय सेना में शामिल होना है तो आपको शारीरिक और मांसिक रूप से हर तरीके से आपको मजबूती दिखानी है आपका होंसला बुलंद होना चाहिए आपको कठिन से कठिन समस्याओं का सामना करने के लिए आपने ताकत होनी चाहिए आपको मांसिक और शरूरिक रूप से खाबिल होना पड़े हैं है दिल की आरजी आपको मांसिक रूप से खाबिल होना प्राजी चाहिए